बढ़ते हैं आगे। Population control का मुद्दा एक बार फिर से चर्चा में आ गया। वजह है ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के चीफ Asaduddin Owaisi का बयान, जिसमें उन्होंने Mohan Bhagwat पर पलटवार किया है।
जनसंख्या का असंतुलन हुआ तो 50 साल पहले उसके गंभीर परिणामों को हमने भुगता, और केवल हमारा ऐसा हुआ ऐसा नहीं, आज की तारीख में पूर्व तिमोर नाम का एक नया देश बना, दक्षिण सुदान नाम का नया देश बना, कोसोवो बना। जनसंख्या में पंथ संप्रदाय के प्रमाण में अंतर आने से नए देश बन गए, देश टूट गए। और इसलिए जनसंख्या की एक समग्र नीति बने, वो सब पर समान रूप से लागू हो, एक बार बनने के बाद किसी को छूट न मिले।
सबसे ज्यादा कॉन्डोम कौन इस्तेमाल कर रहा? नहीं नहीं, ये बताने के लिए हम इस्तेमाल कर रहे। Mohan Bhagwat इस पर नहीं बोलेंगे। नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं, मैं बता रहा हूं, फैक्ट बता रहा हूं। नहीं, पॉपुलेशन बढ़ रहा, अरे कहां बढ़ रहा Mohan Bhagwat साहब? आप डेटा रख के बात करो ना, डेटा रख के नहीं बात करो।
और बता दें इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, मदरसा सर्वे पर भी भड़के हैं Asaduddin Owaisi. ओवैसी ने हैदराबाद में एक जनसभा को संबोधित किया और सवाल उठाए, यूपी में मदरसों का सर्वे क्यों किया जा रहा है, सर्वे में सवाल नंबर 9 क्या है, सर्वे के बाद क्या हालात होंगे, क्या आज अखिलेश यादव कुछ बोलेंगे, कहां हैं अखिलेश यादव, अखिलेश बीजेपी के दुमछल्ले बन गए, बड़े आरोप जो हैं अखिलेश यादव पर भी लगाए हैं।
हमारे वतन अजीज में मदरसों को निशाना बनाया जा रहा है। मैंने पहले भी कहा और आज भी कह रहा हूं कि मदरसे का जो सर्वे उत्तर प्रदेश में हो रहा है, मैं उसको कंडेम करता हूं। आप मदरसों का सर्वे क्यों कर रहे हैं? क्वेश्चन नंबर 9 क्या है और उसके बाद के क्या हालात होंगे? मैं तो अपनी बात करता रहूंगा। लोग आज मुझ पर तनकीद कर रहे हैं कि ओवैसी तुम उत्तर प्रदेश जाकर इलेक्शन क्यों लड़े? अरे बताओ, आज मदरसों का सर्वे उत्तर प्रदेश में हो रहा है, वक्फ का सर्वे हो रहा है, कहां गए आप लोग? क्यों खामोश बैठ गए आप लोग? ये कौन सी तुम्हारी सियासत है कि जब मैं इलेक्शन लड़ रहा था तो तुम रात के अंधेरों में छुप छुप कर जाकर मुसलमानों की बस्तियों में कहते थे कि असद से दूर रहो।
और चलिए अब मुंबई की बड़ी खबर।